नमस्कार दोस्तो आज फिर से स्वागत है आप सबको इस टेखुड आटे के यूटुब चाइनल पे आज हम बात करेंगे चीजल के बारे में यानि छेनी के बारे में ठीक है यहाँ पे कई परकार पे छेनी रखा हुआ है और सबसे पहले बात करते हैं हम चीजल यानि छेनी दो परकार के होते हैं एक होता है कोल्ड चीजल और दूसरा होता है फर्मल चीजल तो यह हमारा कोल्ड चीजल के नाम से जानते हैं इसको इसके अलग-अलग अकार होते हैं साइज होता है अलग-अलग प्योग में लिया जाता है तो यह सब हमारे जोगी है छोटे बड़े यह हमारा है कोल्ड चीजल और यह हमारा हो गया फर्मल चीजल तो कोल्ड चीजल का पड़ियोग हम किसी तोर फोर यानि का अगर दिवार को तोर ना हो या पीरर वगरों को फोरने में काम करते हैं या लोहा वगरों या रड़ वूड होता है इससको काटने में काम करते हैं और फर्मल चीजल का परियोग हम बढ़ाई गिरी के रूप में काम करते हैं यह एक कार्पेंडर लोग जो काम करते हैं लकरी को होल करने के लिए तो इससे ये भी कई उसधे में आते हैं ठीक है ईक का आता है जो जिसको कचक बोलते हैं लोग एक्ट् Tibetan वह क्या है फर्मल चीजल है और इसका टीप पतला होता है और यह फ्लाट में है तो इसका पड़ियोग हम समझ गाए है कि लकडी को खोल करने में खनने में किया जाता है और इसका किसी भी चीज को फोरने में किया जाता है तोड़ने में किया आता है और अब चलते हैं एक और भी हमारे पार स्टूल्स है जो कि ट्राइस्क्वार के नाम से जानते हैं इसको और बहुत सारे लोग इसको गोनिया बोलते हैं तो ये है हमारा ट्राइस्क्वार या गोनिया बोलिए इसको इसके बाद है हम इसका कार्य जान लेते हैं ये हमारा किसी भी जॉब है या हमारा लकडी है जो भी है उसको 90 डिग्री बनाने में हम इसका परियोग करते हैं और इसका कार्ट पेंटर में हो या कोई भी चीज हो जिसमें हम 90 डिग्री हमको संपोन बनाना है वहाँ पे हम ट्रा नहीं रन्यवाद